दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले अगली वीडियो आप मिसने कर चगे तो चलिए वीडियो स्री राम का किरदान निबाने वाले अरुन गोविल मा सीता का किरदान निबाने वाली दीपिका चिलकिया और लक्षमन के किरदान में सुनिल लहरी ने लोगों को अपनी अदाकारी से साक्षात राम सीता और लक्षमन के दर्शन कराए वही हनुमान विबिशन जैसे रामाइंड के पात्र है जिनकी आज खूब चर्चा हो रही है लेकिन वह इसे सुनने के लिए अब इस दुनिया में मौज़ुत नहीं है जी हाँ हम आपको बताने जा रहे हैं इस शोके ऐसे कलाकारों के बारे में जिनका संबन रामानन सागर की रामाइंड से अटूट है लेकिन वह इस दुनिया को अलविदा कह चुके हैं पर हमेशा हमेशा के लिए दर्शकों के दिल में एक खास जगा बना चुके हैं दुनिया चलेना स्रीराम के बिना, राम जी चलेना हनुमान के बिना, और हनुमान का गिरदार दारा सिंग्स से ज़्यदा कोई और अच्छा नहीं निपा सकता। दर्शक रामाणन सागर की रामण डेखकर ये कहते नजर आ रहे हैं लोग इश शोको देखकर दारा सिंग को नहीं है लेकिन हनुमान के किरदार से वह हमेशा हमेशा के लिए अमर हो चुके हैं साल 2012 जुलाई महिने में उनका दिहान दो गया था विपिशन का किरदार निबाने वाले एक्टर मुकेश रावल भी इस दुनिया को अलविदा कह चुके हैं एक आद्से में उनकी मृत्ती हो हुआ है इस शो में उन्होंने बाली और सुग्रिव दोनों का ही किरदार निबाया था श्याम शुंदर की नाती निलम ने ट्विट कर बताया था कि उनका निदन 23 मार्स 2020 को हुआ उन्होंने ये भी बताया कि श्याम शुंदर बॉलिवूड और हॉलिवूड में भी काम कर चुके हैं मंत्रा का किरदा निबाने वाली बॉलिवूड एक्ट्रेस ललीता पावार हिंदी सिनिमा की कई फिल्मों में नजर आ चुकी है उन्होंने परदे पर कई सारे नेगेटिव किरदार किये और मशूर हुई साल 1988 चोविस फरवरी को उनकी मौत हो गई थी वही शो म कोशलियमा का किरदा निबाने वाली एक्ट्रेस जैसरी गड़कर ने भी साल 2008 में अगस्त मैने में अंतिम सास ली जैसरी मराटी एक्ट्रेस थी राजा जनक की भुमी का निबाने वाले एक्ट्र मौल राज राजदा का निधन 23 सितंबर साल 2012 में हो गया था वही मेगनाद क किरदार को निबाने वाले विजे अरोरा भी साल 2007 में फरवरी के मैने में गुजर गए थे